आग्रा में सरवाधेत लोगप्रीय चैनल सीन्यूस की एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें कोरोना वारेस के चलते रेल्वे को बड़ा नुकसान हो रहा है कोरोना के कहर कोरोना के कहर से देश की अर्थववस्ता में पलीता लगने लगा है कोरोना के कहर से रेल्वे को बड़ा नुकसान हो रहा है सरकार द्वारा जारी इदायत की चलते लोग आने जाने से बच रहे है यही बज़ा है कि धड़ा धड़ रेजर्वेशन कैंसल हो रहे है हर जगा इसका प्रिकोशन लिजा रही है इसी के तहत रेल्वे में भी जो समान नेक बुकिंग चलती है इसको आप यह मान सकते हैं कि रेल्वे में कितना आर्थिक नुकसान हो रही है और दूसरे सब्दों में यह भी मान सकते हैं कि हमारे जो नागरिक हैं जो हमारे रेल इूजर्स हैं उनमें जागरीती भी आ रही है वो चार हैं कि अती आवश्यक अगर कोई काम हो तो वो यात्रा करना चाह रहे हैं वहीं लोग यात्रा करने से बच रहे हैं नई रेजरवेशन ना के बराबर हो रही है ऐसा माना जा रहा है घाटे का यह अकड़ा 50-35 तक जा पूचा है टिक्टे रद हो रही है जो पहले से आपको पता है कि टिक्टे चार मेने पहले बन जाती है तो लोग को मालम तो था नहीं कि यह आने वाला है ऐसी आपदा तो लोग ने टिक्टे बनाई थी परन्तु वो लोग जिनको ऐसा लग रहा है कि इस यात्रा के वगएर भी मेरा काम वो लोग अपने टिक्टो को कैंसिल करा रहे हैं और वैसे लोग जिनको यह लग रहा है कि नहीं यह यात्रा तो करनी ही करनी है जैसे किसी का appointment है medical appointment है या किसी का और भी कोई अति आवश्यक काम है वो यात्रा कर रहे हैं लेकिन जो जैसे कि कोई शेर सपाटे या घुमने के लिए अपना प्रोग्राम बनाएचे वैसे लोग अपना प्रोग्राम को कैंसिल करा रहे हैं कोरोना वाइरस की दहसत के चलते लोग यात्रा करने से बच रहे हैं सभी को डर कोरोना वाइरस का है फुल चलती थी पैर रखने तकी जगाई रहती थी लेकिन सभी सीटें खाली पड़े हुई हैं जिस तरब भी हमारा केमरा जाता है वहाँ पर सीटें खाली दिखाई देती हैं आप खुद देख सकते हैं सीटें लगबग खाली हैं केवल एकका दुका रेल यात्री इस प्रेन के अंदर सपर करते दिखाई दे रहे हैं आप दीख सकते हैं ओपर की हैं अपने साथ एकले दुबे के साथ राकिश का नोजिया सी न्यूज आगरा